Hi guys welcome back मैं प्रत्यक्ष कुलश्रेष्ठ आप सभी का शिक्षा धन में स्वागत करता हूँ। अभी कुछ टाइम पहले आपको एक न्यूज़ मैंने बताई थी, जिसमें आपको बताया गया था कि उनहत्तर हज़ार जो सहायक अध्यापक भर्ती हुई थी, उसमें कुछ विसंगति पाई गई थी आरक्षित वर्ग को लेके। उसमें काफ़ी धरना प्रदर्शन भी देखने को मिल रहा था, जिसमें कि आपको यहाँ पे एक जियो आउट हुआ था, जिसमें सत्रह हज़ार पदों, रिक्त पदों पर की जाएगी नई भर्ती। ओके, तो यहाँ पे जैसा कि हमारे यहाँ यूपी की परंपरा आपको पता है कि ये रही है कि कभी एक बार में सही काम किया ही नहीं जा सकता, तो उसी में पहले आपको ये इन्होंने ट्वीट भी करना पड़ा, इसलिए ये आपको हम दिखा देते हैं नया। ये थोड़ा सा यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे इम्प्रूव करके दोबारा से ये अपलोड यहाँ पे किया गया है, जिसमें कि आपका क्या लिखा हुआ है, उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती में आरक्षण प्रक्रिया की में बेसंगति से प्रभावित आरक्षित वर्ग के लगभग 6000 अभ्यर्थियों की होगी भर्ती और इसके अतिरिक्त 17,000 पदों पर की जाएगी नई भर्ती। ओके, तो यहाँ पे आपको बता दें, बाकी पूरा ये वो ही है, बस यहाँ पे थोड़ा सा इंप्रूव करके यहाँ पे दे दिया गया है कि 6000 जो आपके पुराने बच्चे हैं जो आरक्षित वर्ग के हैं, उनमें 6000 बच्चों को यहाँ पे भर्ती दी जाएँगी और बाकी डेट आपकी सब पुरानी ही है, बस यहाँ पे इम्प्रूव करके ये कर दिया गया है कि 6000 ये पुराने हैं और बाकी आपके जो होंगे 17000 पे नई भर्तियाँ, नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती होगी। ओके, अब इसके बाद आपके माइंड में ये आ रहा होगा कि ये भर्ती इतनी कम क्यों, क्योंकि भाई पहले काफ़ी ज़्यादा बात चल रही थी आपके ज़्यादा भर्ती आने की, है ना। तो उसी में हम आपको अभी पहले बता देते हैं कि इनकी ऑफिशियल ट्विटर से भी यहाँ पे ये मैसेज किया गया है। ये देखिए, यहाँ पे दिखा देते हैं आपको, ये देखिए, उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती में आरक्षित प्रक्रिया में विसंगति से प्रभावित आरक्षित वर्ग के लगभग 6000 अभ्यर्थियों की की जाएगी भर्ती। इसके अतिरिक्त सत्रह हजार रिक्त पदों पर होगी भर्ती। यहाँ पे पहली बार कहने में काफी अच्छा लग रहा है कि यहाँ पे विद्यार्थियों ने अपना पूरा यहाँ पे जोर दिखा दिया है और गवर्नमेंट को भी अपने सामने झुका लिया है। ओके, ये होती है आप स्टूडेंट की जो पावर होती है। हम काफ़ी वीडियो में ये बात बोल चुके हैं, गवर्नमेंट कोई भी गवर्नमेंट हो, एक्स वाई जेड, हम किसी एक की बात नहीं कर रहे हैं। अगर आपको गवर्नमेंट में रहना है तो आपको सब पक्षों को देखना पड़ता है, जिसमें यूथ की, हमारे पीएम साहब भी ये बोलते हैं, मोदी जी की भाई हमारा जो देश है वो युवाओं का देश है, तो आप उनसे थोड़ा सा नफरत से या वो उनकी उन्हें आप इग्नोर करके आप इलेक्शन नहीं जीत सकते, तो उसमें सीधा सीधा इफेक्ट है। अब आपके माइंड में ये आ रहा होगा कि बात चल रही थी भाई आपकी सत्तानवे हज़ार एक लाख की भर्ती, लेकिन यहाँ पे सत्रह हज़ार। तो देखिए लॉलीपॉप के रूप में आप परेशान मत होइए, जितना संघर्ष आपका चल रहा है वो आप करते रहिए। ओके, और अभी जो आपका अभी धरना प्रदर्शन चल रहा है उसमें भी कल इन अभ्यर्थियों से बात करी जाएगी और ये सत्रह हजार आप, आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, इनकी संख्या डेफिनेटली बढ़ने वाली है। ओके, बस अपनी तैयारी में लग जाएँ, क्योंकि काफ़ी लोग परेशान हो रहे थे कि इतनी सीटों की मांग हो रही थी, बस इतने सत्रह हजार देखे कि विद्यार्थियों को चुप कराना चाह रहे हैं यहाँ पे, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप लोग परेशान मत हो। लेकिन हाँ, अभी तक जो घरों में बैठे हुए थे थोड़ा सा बाहर निकल के आएँ। अगर आप भर्ती के लिए इतना एक्साइट हो रहे हो तो थोड़ा इनिशिएट आप भी करो, ओके। हम यहाँ पे ज़रूर बात कहना चाहेंगे रजत की, काफ़ी अच्छे से मेहनत कर रहे हैं वो, और उन्होंने ये भर्ती ऐसा नहीं है उन्हीं के लिए, ओके ना हम पर्सनली रजत को जानते हैं, सिंपली हम अपनी वीडियो में इसलिए नाम ले रहे हैं क्योंकि उस कैंडिडेट ने सही में मेहनत करी है और आप लोगों के लिए करी है, है ना। अगर आप रजाई में बैठे हो, वो खुले मैदान में आप सबके लिए लड़ाई कर रहा है, तो आपको भी थोड़ा सा आना चाहिए मैदान में। ट्विटर हैंडल की अगर आपसे बोला जाए तो ट्वीट करने की वो भी आप नहीं कर रहे हो तो थोड़ा सा गलत बात है ये, है ना। तो आप लोग भी अब थोड़ा सा इम्प्रूव हो, नहीं जा पा रहे हो, हम नहीं कह रहे कि आप सब लोग वहाँ पे धरने में दूर हो, किसकी फैमिली इशू होता है, सबका अलग अलग इशू है, I agree, but आप लोग अगर ऑनलाइन तो सब व्हाट्सएप पे आप इतने मैसेज करते हैं तो अपनी एक हक की बात भी तो उठा सकते हो आप लोग, तो वो ज़रूर आप इस बार आप करने वाले हो, हमें बिलीव है आप लोगों पे। और इसी के साथ आगे जितने भी कैंडिडेट वहाँ पे हैं, अंदर का कुछ भी न्यूज़ आएगी तो ज़रूर हम आपको बता देंगे। और डेफिनेटली आप देखना यहाँ से तीन से चार दिन में आपको कुछ अच्छी खबर मिलने वाली है। बस अपनी पढ़ाई अच्छे से करते रहें। अगर ये न्यूज़ आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर दें। अपनी पढ़ाई को अच्छा करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पे आपको लेक्चर भी दिए जाते हैं। हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं सभी लेक्चर, अभी जाके आप अपनी इम्प्रूव करना स्टार्ट कर दीजिए अभी से। और अपने दोस्तों में ज़रूर ये वीडियो शेयर कर दीजिए, क्योंकि काफ़ी टाइम से आप लोग वेट कर रहे हैं नई शिक्षक भर्ती का, और वो समय आ चुका है। इलेक्शन का टाइम है, एकदम गर्म लोहा है, हथौड़ा मार दो, आप लोगों का बहुत अच्छे से फ्यूचर सेट होने वाला है। ओके, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत।